एक रात में मेरे 20 साल पुराने घुटनों का दर्द बिल्कुल ही ठीक हो गया आप ही इसे जरूर अपनाएं पुराने से पुराना घुटनों का दर्द बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा इस घरेलू उपाय से दोस्तों चाहे हड़ियों का दर्द हो जोड़ों का दर्द हो आप भूल जाएंगे चाहे गठिया का दर्द हो कितना भी पुराना कमर दर्द हो या आपके घुटनों में सूजन हो दोस्तों बिलकुल ठीक हो जाएगी इस अचूक नुस्खे से हमारे शरी में पोशक तत्वों की कमी से प्रोटीम केलशियम की कमी से हटियां कमजोर हो जाती है जोडों में दर्द होने लगता है और यंग जनरेशन में भी आजकल जोडों के दर्द जो है वह तेची से फैलता जा रहा है लोग कई तरह की दवाई खाते हैं ट्यूब लगाते हैं क्रीम लगाते हैं पर अंतु दर्द उससे पूरी तरह से ठीक नहीं होता है पर अंतु आज जो मैं आपके लिए घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ दोस्तों, वह 100% वर्क करेगा, आपको घुटनों के दर्द से राहत मिलेगी, गुड लिया है दोस्तों, आपको एक चम्मच गुड लेना है दोस्तों, तो गुड कोशिश करें, पुराना वाला लें, डार्क गह हम इसलिए कर रहे हैं कि यहां पर हम घुटनों के दर्द, जोडों के दर्द के लिए जो घरेलू उपाय कर रहे हैं, उसमें हमें एक पेस्ट बनाना है, इस पेस्ट में हम गुड डालेंगे, तो यह जो पेस्ट बन रहा है, जो कि हमारे दर्द को खीचेगा, जो कि दर्द उस एरिया से जहां पर हमें जोडों में दर्द हो रहा वहाँ पर लिए चिपक जाएगा इसलिए हमें यहां पर गुड का इस्तुमाल कर रहे हैं एक चमच आपको गुड का पाउडर लेना है दोस्तों और साथ ही साथ आप इस उपाय को यदि आपको कमर में दर्द है एडी में दर्द है गर्दन में दर्द है वहां भी आप इस से मसाज कर सकते हैं थोड़ी देर आप इसे मालिश करते हुए अपने जोडों के दर्द की ज समय की रहती है दोस्तों जैसे ही आप क्रीम से मसाज कर ना बंद करेंगे को ली खाना बन करेंगे दर्द वापस शुरू हो जाता है और अब हमने इसमें डाला एक चमच柅ली होती है एंटि बैक्टिरियल होती है एंटिश्सेप्क होती है और हल्दी तो बगधी बढ़िया से राहत दिलाती है हल्दी को छुटकी हलडी खाने के अलावा एक मी फ़ठी आप लगते है तो घुटनों यूदके l और जो चूना होता है दोस्तों यह हमारी हड्डियों को मजबूती देता है और सांथ ही सांथ दर्द को कम करने में सहायक है और घुटने में या एड़ी में हमारे गर्दन में कहीं भी हड्डियों के जोड़ों के दर्द में सूजन आ गई तो सूजन को भी कम करता है चूना अब आपको क्या करना दोसों इसे अपने घुटनों पर हल्की हल्की सी मसाज करना है सर्कुलर मोशन में घुटनों के गोल गोल चारो तरफ इसे घुमाएं और इसे लगाएं उसके बाद आप इस पेस्ट को लगाने के बाद दोसों चाहें तो कोई गरम कपड़ा लपेट ले आप चाहें तो इसे भी लपेट सकते, कोई भी थोड़ा सा गरम कपड़ा, कोई भी पुराना कपड़ा थोड़ी देर लपेट ले, ताकि घुटनों में इसे लगाने के बाद गर्मी बनी रहे, पानी जरुट के अनुशार ही डालना, मुझे थोड़ा सा कम लगा, इसलिए मै राहत मिली है, घुटनों के दर्द से, कोई साइड एफेक्ट नहीं है, आप जरूर इसे ट्राइक कर सकते हैं दोस्तों, और आपको इसका रिजल्ट मिलेगा ही, आप खुद ही देखकर समझ रहे होंगे, कि हाँ हल्दी है, जो दर्द निवारक है, हल्दी, गुड़, और स रात भर रखें, रात को लगाएं तो ज्यादा अच्छा है, रात को टाइम नहीं मिलता है, तो दिन में भी लगाएं, कुछ समय तो आप इसे जरूर लगा कर रखें, पर चाहें तो हलके गरम पानी में कपड़े को भिगा लें और पोच सकते हैं आप, जितना देर लगाए दोस्तों फैन्यूग्रिक सीड, उसे आप एक चमच मेथी के दाने को रात भर पानी में भिगाएं, सुबह उठकर उस पानी को पी लें और मेथी के दानों को चबा लें, उससे भी घुटनों के दर्द, जोडों के दर्द से आराम मिलता है, मेथी में भरपूर मातरा में कै जो कि हमारे हड़ियों के दर्द को कम करता है, और शरील के पोशक तत्तों जो कम हो जाते हैं, उसकी भी पूर्ती होती है, तो मेथी का पानी भी सुबह उठकर खाली पेट जरूर पिएं, खाने वाली इस घरेलू पाए को करें, और लगाने वाले इस घरेलू पाए को जरूर करें, आप देख रहे हैं, इस तरह से मैं सर्कुलर मोशन में इसे लगा रही हूँ और बस कोई भी पुराना कपड़ा आप बांध लें, ताकि इसकी गर्माहट बनी रहा है, इसका इफेक्ट बना रहा है, गुट्टों के दर्द से आपको राहत मिलेगी, पुराने इसकी लगी, वीडियो कैसा लगा, अच्छा करा लगा, तो लाइक आप,